दोस्तो आज हम इस सर्किट को बनाना सिखेंगे ये एक high amp 1.5 volt to 12 volt boost converter सर्किट है तो चलिए शुरू करते हैं और इस सर्किट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे कोई भी एक पुराना खराब electronic fan regulator का एक सर्किट उसके बाद दोस्तो देखिए इस सर्किट में यहाँ पर ये जो कोईल है इस कोईल को हम सर्किट से निकाल लेंगे अब हम इस कोईल के अंदर ये जो तार है इस तार को निकाल देंगे अब हम लेंगे 136 AWG कोपर वेर का एक टुकरा उसके बाद इस कोपर वेर की टुकरे को हम इसके उपर टोटाल 300 बार ऐसे टार्न कर देंगे अब हम लेंगे एक 30 AWG कोपर वेर का एक टुकरा उसके बाद इस कोपर वेर की टुकरे को हम इसके उपर टोटाल 28 बार ऐसे टार्न कर देंगे अब हम लेंगे एक D882 ट्रांजिस्टर उसके बाद इस ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पीन हम कोईल के इस स्टार के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हम लेंगे एक 33 ओहम रेजिस्टर उसके बाद इस रेजिस्टर को हम कोईल के इस स्टार के साथ और इस ट्रांजिस्टर के बेस स्पिन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हम लेंगे एक 1N4007 डायोट उसके बाद इस डायोट का एनोर पीन हम कोईल के इस स्टार के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोफ्तो ये छोटा सा सरकिट तयार को चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं हम इस स्टार कर दोफ्तों वो वोटा, my time को तो तो पुका है तो भाद कोईल झाल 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 झाल